आपके ही सहयोगी और आपके एक और परम मित्र और सरकार में आपके सहयोगी श्री Anurag Thakur भी हमारे साथ जुड़ गए हैं, जो कि आईएनबी मिनिस्टर हैं, स्पोर्ट्स मिनिस्टर हैं और सरकार के जो हैं सबसे बड़े प्रतिनिधि हैं, क्योंकि उनका पद ऐसा है कि उन्हें सरकार के प्रतिनिधि के तौर पर विपक्ष को भी जवाब देना होता है और मीडिया को भी जवाब देना होता है। अनुराग जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है और आपको भी स्वतंत्रता दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं Aaj Tak के तमाम दर्शकों की तरफ से।
नमस्कार सुधीर जी, आपको और Aaj Tak के माध्यम से जुड़े देश के करोड़ों सभी परिवारजनों को, देशवासियों को बहुत बहुत स्वतंत्रता दिवस की बधाई हो।
अनुराग जी, मैं यही कह रहा था अभी थोड़ी देर पहले कि सबसे बड़ा दिन है, सबसे बड़ा भाषण है और सबसे बड़ा ये विश्लेषण है। और बात हमारी ये चल रही थी कि प्रधानमंत्री मोदी का ये जो भाषण है, विपक्ष इसे कह रहा है कि ये उनका फेयरवेल भाषण है, इस टर्म का आखिरी, और इसके बाद उन्हें मौका नहीं मिलने वाला। दूसरा आरोप यह लग रहा है कि इतना ओवर कॉन्फिडेंस उस भाषण में प्रधानमंत्री दिखा रहे थे कि जैसे उन्हें पहले से पता है कि देश के 100 करोड़ वोटर क्या करने वाले हैं अगले चुनाव में। और तीसरा आरोप यह है कि यह पूरी तरीके से एक चुनावी भाषण था जिसमें उन्होंने खुलकर वोट मांगे।
धन्यवाद सुधीर जी। मैं पहले तो कहना चाहता हूं कि निश्चित तौर पर मोदी जी तीसरी बार आएंगे और भारत को दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनाएंगे। अगर 9 वर्षों में 10वीं से 5वें नंबर की अर्थव्यवस्था बना दिया और भारतवासियों को इसके लिए बधाई दी है, भारत की जनता का, श्रमिकों से, महिलाओं से, युवाओं से, व्यापारी से लेकर उद्यमी तक, किसानों तक, सबका धन्यवाद किया कि आपके योगदान के कारण भारत दुनिया की 5वीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बना, अब तीसरी बनेगा। दूसरा, आपने कहा कि मोदी जी को लगता है कि कैसे वापस आएंगे, तो मैं कहूंगा जो जड़ से जुड़ा है, जमीन से जुड़ा है, लोगों से सीधा जुड़ा है और 140 करोड़ भारतवासियों को परिवार जन मानता है, उसको पता है कि उनके मन में क्या है, मन की बात के माध्यम से जुड़ा है, कोविड के समय साथ में खड़ा है, पानी देने के लिए घर तक है, शौचालय, रसोई गैस का सिलेंडर, पक्का मकान सब दिया है और भाषण में बताया कि कैसे 9 वर्षों में गरीब के जीवन को बदलने का प्रयास किया है। जहां तक टाटा बाय बाय करने की बात है, मोदी जी को कांग्रेस के लोग सन 2002 से कर रहे हैं। कभी ये मौत का सौदागर कहते थे, कभी बिच्छू, कभी सांप, कभी नीच, ना जाने क्या क्या कहा। जितना मोदी जी को इन्होंने घटिया से घटिया शब्द कह सकते थे अभद्र भाषा में, वो कहा। और कल तो कांग्रेस इतना नीचे गिर गई लोकतंत्र में कि राक्षस तक हिंदुस्तान की जनता को कह दिया। अब बताना आपको देश को है कि क्या जनतंत्र में, लोकतंत्र में जनता को कांग्रेस पार्टी राक्षस मानती है, मोदी जी परिवारजन मानते हैं।
अब जनता को तय करना है कि उनको किसके साथ जाना है। जो दुख सुख में खड़ा है, कोविड देता था, कोविड के देते समय जो चाइना का दिया हुआ है, उस समय कोविड वैक्सीन किसने दी? मोदी जी ने। लेकिन उसका दुष्प्रचार किसने किया, भ्रम किसने फैलाया? राहुल गांधी जी और अखिलेश यादव जी, ऐसे अन्य विपक्ष के नेताओं ने। तो जनता जानती है कि उनकी बुरे समय में कोई साथ में खड़ा हुआ, संकट के समय 80 करोड़ गरीबों को ढाई साल तक मुफ्त में अनाज दिया तो मोदी सरकार ने दिया, मुफ्त में वैक्सीन दी और कभी एहसान नहीं जताया, क्योंकि परिवारजन थे, परिवार को बचाना था, देश को आगे बढ़ाना था, तो मोदी जी साथ में खड़े हुए। इसलिए मोदी जी के लिए जनता परिवारजन है, कांग्रेस के लिए राक्षस है।
जी, आज तो कांग्रेस पार्टी के जो नुमाइंदे हैं, उनके अध्यक्ष हैं, गांधी परिवार के भी जो सदस्य हैं, वो भी कोई आया नहीं लाल किले पर। और ऐसा लगता है कि अब कांग्रेस अपना एक अलग पैरेलल स्वतंत्रता दिवस मना रही है। आपका इंडिपेंडेंस डे अलग है और कांग्रेस का अलग है।
देखिए, देश के लिए बहुत बड़ी बात है जब हम सत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मना रहे हैं। सुधीर भाई, मैं आपसे एक बात जरूर कहना चाहता हूं। दो दिन पहले या 11 तारीख को मैं कहूं, चार दिन पहले हमने हर घर तिरंगा अभियान की शुरुआत भारत मंडपम से की। कर्तव्य पथ तक आए, हजारों मोटरसाइकिल पे खड़े होकर युवा हाथ में तिरंगा लेकर चल रहे थे, सांसद थे, मंत्री थे, कांग्रेस के नेता गायब थे। क्या कांग्रेस को अब तिरंगा झंडा हाथ में पकड़ने में भी शर्म आती है? क्या हर घर तिरंगा अभियान में भी क्या उनको राजनीति करनी है? दुख की बात तो यह है कि जहाँ देश को गर्व होना चाहिए कि हमें ऑपरेशन गंगा चलाकर मोदी जी ने तेईस हजार युवा छात्र छात्राओं को यूक्रेन से निकाला, तो बच्चे हाथ में, युवा हाथ में तिरंगा झंडा लेकर निकले, तो अन्य देशों के लोग भी तिरंगा हाथ में लेकर निकले। ये तिरंगे की ताकत थी कि किसी ने गोली नहीं चलाई और उनको सुरक्षित बाहर निकलने दिया। हम उस तिरंगे को हर घर लहराना चाहते थे। वो जो तिरंगा कभी जम्मू कश्मीर में जलाया जाता था, धारा 370 35 से समाप्त करने के बाद पिछले साल भी हर घर तिरंगा लहराया गया। इस बार भी आपने कल भी वीडियो देखा होगा, एक अलगाववादी, एक आतंकवादी के भाई ने भी तिरंगा झंडा शान से हाथ में उठाया और भारत माता की जय। ये बदला हुआ भारत है, ये नया भारत है, ये नई ताकत भारत की दिखती है। जब दुनिया भारत में उम्मीद देखती है, होप देखती है और भारत का सामर्थ्य क्या है ये जानती है। ये भारत के युवाओं का सामर्थ्य ये दुनिया जान चुकी है। और पोस्ट कोविड ये जो न्यू ग्लोबल ऑर्डर है या न्यू वर्ल्ड ऑर्डर है, आप देखिए इसमें जियो पॉलिटिकल इक्वेशंस ऐसी बनी है कि भारत एक नई ताकत के रूप में उभर रहा है। इसलिए मोदी जी ने कहा जो हम आज निर्णय लेंगे वो एक हजार साल तक भारत के हित में होंगे। तो हमें तो आज सबको इकट्ठे मिलकर प्रण ये लेना है कि हम देश को आगे लेकर जाएंगे, लेकिन देश को आगे ले जाने में अगर तिरंगा झंडा हाथ में पकड़कर हर घर हर घर तिरंगा अभियान में शामिल होने में कांग्रेस को शर्म महसूस होती है, लाल किले की प्राचीर पर आकर मोदी जी का भाषण सुनने में कांग्रेस के नेता को शर्म महसूस होती है, तो मैं इसमें सुधीर जी क्या कर सकता हूं, क्योंकि कांग्रेस तो 140 करोड़ भारतीयों को राक्षस कहने में भी कहीं पीछे नहीं हट रही।
अनुराग जी, आपको याद होगा जिस दिन भारत मंडपम का उद्घाटन था उस दिन पहली बार प्रधानमंत्री मोदी ने यह कहा कि यह मोदी की गारंटी है और वो तीसरा टर्म भी उन्हीं का होगा। उसके बाद जब संसद में बोले दूसरी बार फिर उन्होंने ये कहा कि तीसरे टर्म में मैं फिर आ रहा हूं, और आज लाल किले की प्राचीर से भी उन्होंने यही बात कही कि तीसरा टर्म भी हमारा है, अगला प्रधानमंत्री तीसरी बार मैं ही बनने वाला हूं। कोई और प्रधानमंत्री ने शायद चुनाव से इतना निकट प्रधानमंत्री रहते हुए इतना ओवर कॉन्फिडेंस या फिर इतना कॉन्फिडेंस शायद इससे पहले नहीं दिखाया होगा। और यही बात लोगों को थोड़ी अटपटी लग रही है कि इतना कॉन्फिडेंस उनके अंदर कहां से आ रहा है कि वो इतने स्मूथली ये बात अपने हर भाषण में ये कह रहे हैं कि अगली बार भी मैं लाल किले से भाषण मैं ही दूंगा।
सुधीर जी, 2001 से लेकर गुजरात का चार बार मुख्यमंत्री बनने से लेकर प्रधानमंत्री दो बार पूर्ण बहुमत के साथ बनके देश की जनता ने लगातार आशीर्वाद दिया है। उन्नीस सौ चौरासी के बाद 30 वर्षों के बाद पूर्ण बहुमत किसी को मिला तो नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में एनडीए को मिला। इसलिए मैं कहना चाहता हूं, जनता ने बार बार विश्वास दिखाया और मोदी जी के पीछे जब भारत की 140 करोड़ परिवार जन खड़े थे तभी जाकर हम भारत की अर्थव्यवस्था को दसवें से पांचवें नंबर की बना पाए, इंटरनेशनल सोलर अलायंस कर पाए, मिशन लाइफ जैसे शुरुआत की और जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी भी भारत को मिलना अपने आप में दिखाता है, जो कभी नहीं हुआ वो अब हुआ। और भारत जो एक नई उम्मीद दुनिया के लिए दिखती है, न्यू होप दुनिया के लिए दिखती है, तो मैं ये कहूंगा ये इसलिए दिखती है कि पिछले कई सालों में लगातार दुनिया का सर्वाधिक लोकप्रिय नेता अगर कोई बार बार उभरा है तो नरेंद्र मोदी जी आए हैं।
जी,
देश में पूर्ण बहुमत किसी ने लिया तो नरेंद्र मोदी जी को मिला है।
लेकिन अनुराग जी, लेकिन ये सारे मुद्दे जी जी।
और दुनिया को भी कोविड वैक्सीन एक सौ सत्तावन, एक सौ सत्तावन, एक सौ सत्तावन देशों को कोविड वैक्सीन और वैक्सीन मैत्री के माध्यम से देकर यह दिखाया है कि वासुदेव कुटुंबकम दुनिया को एक परिवार मानते हैं और दुनिया इसलिए आज मोदी जी को अपना नेता एक रूप से मानना शुरू किया है। क्वाड की मीटिंग हो, जी सेवन हो, जी ट्वेंटी हो, आज भारत अपनी ताकत देखता है क्योंकि एक मजबूत नेता भारत के 140 करोड़ परिवारजनों ने दिया है।